हेलो दोस्तों, वेलकम बैक। दोस्तों ये हमारे stock market सीरीज़ का दूसरा चैप्टर चल रहा है जिसमें हम technical analysis के बारे में सीख रहे हैं। पिछली वीडियोज़ में आपको मैंने candlestick patterns and support and resistance के बारे में बताया था। आज हम बात करेंगे trendline के बारे में। तो चलिए सबसे पहले समझ लेते हैं trendline एक्चुअली होता क्या है। इसका छोटा सा मैं आपको, आपको ओवरव्यू समझाता हूँ। दोस्तों trendline भी एक तरह से सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ही है। ये भी हमें सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस प्रोवाइड करता है, लेकिन इसमें फ़र्क ये है कि ये जो है मार्केट के ट्रेंड के साथ हमें सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस देता है। नहीं समझ में आया? चलिए समझाते हैं इसको। जैसे तीन ट्रेंड होते हैं, मैंने आपको बताया था। अप ट्रेंड, मार्केट ऐसे आ रहा है, थोड़ा सा नीचे आएगा, फिर ऊपर जाएगा, फिर नीचे आएगा, फिर ऊपर जाएगा, फिर नीचे आएगा, फिर ऊपर जाएगा। ये अप ट्रेंड हो, हो गया, ठीक है। एक डाउन ट्रेंड आपको बताया था, ऊपर से मार्केट नीचे की तरफ आता है, कुछ देर रिट्रेस होता है, फिर नीचे आता है, फिर थोड़ा रिट्रेस होता है, फिर नीचे आता है, फिर रिट्रेस होता है, फिर नीचे आता है। ये डाउन ट्रेंड हो गया। एंड थर्ड जो था वो था साइडवेज, नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर, इस तरह से। ओके, तो ये तीन ट्रेंड हमने पढ़े थे। तो trendline क्या होता है, अगर आप जो मान लो अप ट्रेंड है, अप ट्रेंड का जो स्विंग है मिनिमम दो या दो से अधिक स्विंग अगर आप उसको एक दूसरे से कनेक्ट कर देते हो तो आपको वहाँ पे एक trendline मिल जाता है, ठीक है। आपको एक ट्रेंड पता पता लग जाता है। जैसे अगर इस केस में हम देखें तो ये एक स्विंग है। स्विंग का मतलब होता है जहाँ से मार्केट ने यू टर्न लिया है उसको हम स्विंग बोलते हैं। ओके, तो इसको अगर हम कनेक्ट करें तो इस तरह से कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। ये एक स्विंग, ये दो स्विंग, तीन, चार बार यहाँ पे टच हो चुका है, ठीक है, ठीक है। तो ये हमें एक trendline मिल गया। और जब ये trendline हमने ड्रॉ कर लिया तो अब यहाँ पे आप एक तरह से एग्जांपल आप देख सकते हो कि जब ये trendline के पास आ रहा है, मार्केट ऊपर की तरफ जा रहा है, तो ये सपोर्ट की तरह काम कर रहा है ना ये trendline, ठीक है। इस तरह से हम ऊपर की तरफ भी ड्रॉ कर सकते हैं ऐसे, तो ऊपर वाली जो trendline है ये रेजिस्टेंस की तरह काम कर रही है, ठीक है। तो इस तरह से trendline का काम होता है। और आपको ट्रेडिंग में एक बहुत इम्पोर्टेंट कोट आपको सुनने को मिलेगा कि trend is your friend until it's bend. तो अगर आप ट्रेंड के साथ चलते हो आपके काफ़ी काम आएगा। अब सपोज यहाँ से आप देख रहे हो कि मार्केट अप ट्रेंड में है, आप trendline, trendline लगा के बैठते हो और जब भी मार्केट आपके trendline को टच करता है या trendline पे सपोर्ट के पास आता है तो आप यहाँ से बाई करते हो, तो आपके लिए एक ये अच्छा प्रॉफिट दे सकता है। तो ये आपका एक तरह से फ्रेंड ही हुआ ना, प्रॉफिट दे रहा है तो, ठीक है। But trend is your friend until it's bend. अगर मान लो ये जो प्राइस ऊपर जा रहा था, इसने इस trendline को ब्रेक किया, थोड़ा सा रिट्रेस किया, ठीक है। ब्रेक करने के बाद ये सपोर्ट लेवल था एक तरह से, सपोर्ट लेवल ब्रेक किया, उसके बाद अब ऊपर जाएगा तो अब ये रेजिस्टेंस बन जाएगा। जैसा आपको मैंने बताया भी था कि सपोर्ट जब ब्रेक होता है तो वो रेजिस्टेंस बन जाता है। तो अब यहाँ से फिर ये वापस नीचे आ गया, उसके बाद ऐसे आने लग गया, समझ लो इसका डायरेक्शन चेंज हो चुका है। तो trendline से हम मार्केट के डायरेक्शन के साथ चल सकते हैं और जब वो trendline ब्रेक हो जाता है तो हम मार्केट कहते हैं कि अब ये डायरेक्शन जो है चेंज हो चुका है। ठीक है दोस्तों, आई होप आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अब चलिए हम चार्ट पे चलते हैं, वहाँ पे सारी चीज़ों को देखते हैं एक्चुअल में कैसे काम होगा। दोस्तों अगर आप बिगनर हो तो आ, बाकी वीडियो देख सकते हो, जहाँ से आपको stockmarket के बारे में, बिल्कुल ट्रेडिंग के बारे में बिल्कुल बेसिक से आपको समझ में आ जाएगा। और हो सकता है जो मैं आपको बता रहा हूँ अभी trendline के बारे में ये आपको पहले से पता हो, तो आप इस चैनल पे बने रहिए। आगे आने वाले टाइम में काफ़ी एडवांस लेवल भी हम इस पर अपना सीखेंगे, उसको देखेंगे कैसे ट्रेडिंग में क्या चीज़ें कहाँ पर यूज होती हैं, सारा कुछ यहाँ पे हम सीखने वाले हैं। तो आप इस चैनल पे बने रहें, आपको काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे मिलने वाली है। चलिए चलते हैं चार्ट पे। ओके, अभी ये निफ्टी का चार्ट खुला हुआ है, ठीक है, डेली टाइम फ्रेम है। तो पहले तो आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि आपको ट्रेड कौन से टाइम फ्रेम में करना है। आपको अगर पोजिशनल ट्रेड करना है, पोजिशनल का मतलब अगर आपने ट्रेड लेके आ, उसको होल्ड करना है एक हफ्ते के लिए, दो हफ्ते के लिए या कुछ महीनों के लिए, तो आपको वहाँ पे डेली टाइम फ्रेम में trendline देखना पड़ेगा, राइट। और अगर आपने छोटे टाइम फ्रेम में यानी इंट्राडे में ट्रेड करना है कि आपने आज लिया आज ही आपको बेचना है, तो आपको इंट्राडे टाइम फ्रेम के लिए पंद्रह मिनट या पाँच मिनट का चार्ट यूज करना पड़ेगा। ओके, तो trendline आप किसी भी टाइम फ्रेम पे यूज कर सकते हो। तो अभी पहले हम डेली पे देखते हैं, फिर हम छोटे टाइम फ्रेम में देखेंगे। ओके, तो ये निफ्टी का चार्ट ओपन है, इसको मैंने जूम आउट किया। अभी यहाँ से आपको देख के क्लियरली पता लग रहा है कि मार्केट यहाँ से ऊपर की तरफ मूव करता जा रहा है, यानी निफ्टी अभी अप ट्रेंड में चल रहा है, राइट। तो चलिए हम इसका पहले trendline ड्रॉ करते हैं, हमें इतना हम ले लेते हैं, ठीक है। अब trendline ड्रॉ करने के लिए यहाँ से आप जाओ, यहाँ पे आपको एक trendline वाला ऑप्शन मिलेगा, ये इस पर हम क्लिक कर लेंगे। ओके, और जैसा हमने बताया कि आपको मिनिमम दो स्विंग आपको एक दूसरे से टच करने हैं, ठीक है, दो या दो से अधिक। तो इस केस में अगर हम देखें तो यहाँ पे आपको एक स्विंग दिख रहा है, यहाँ पे दूसरा दिख रहा है, यहाँ पे तीसरा दिख रहा है। इसको हम ऐसे टच करते हैं इस तरह से, ठीक है, अब ये दो टच हो चुका है। उसके बाद हम इसको थोड़ा एडजस्ट करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट्स यहाँ पे टच होने चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा स्विंग टच होने चाहिए इस trendline से, जैसे हम सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस में करते थे, राइट। तो इसको मैं थोड़ा सा यहाँ से ले लूँगा और इसको थोड़ा सा ऐसे कर लूँगा। ओके, अब यहाँ से हम देख सकते हैं एक बार, दो बार, तीन बार और ये चार बार इस trendline को मार्केट ने टच किया एंड यहाँ से ऊपर की तरफ मूव कर गया। ठीक है, तो अब हम यहाँ से क्या देख सकते हैं, सपोज मार्केट फिर से यहाँ से नीचे आके हमारे इस trendline के आसपास कहीं आता है, ठीक है, तो यहाँ पे हम वेट करेंगे कि अब यहाँ से ये trendline अगर तो ब्रेक हो रहा है, इसका मतलब डायरेक्शन चेंज हो चुका है, फिर हम नीचे की तरफ जाएंगे, मतलब सेल करेंगे। ठीक है, अगर ये trendline के आसपास आके रुक के फिर से ऊपर की तरफ जाता है जैसे यहाँ पे किया है, तो हम यहाँ से बाई कर लेंगे। ठीक है, और नीचे की तरफ अपना स्टॉप लॉस लगा देंगे। तो इस तरह से हम trendline पे काम करते हैं। ठीक है, तो ये तो एक trendline हमें यहाँ पे मिल गया। और अगर मैं ऊपर की तरफ यहाँ पे ड्रॉ करना चाहूँ तो ये देखो यहाँ पे आपको एक trendline दिख रही है इस तरह से कुछ। ठीक है, ये तो फ़िलहाल यहाँ से मार्केट निकल चुका है, बट इस तरह से अगर आप पास्ट में जाके भी trendline ड्रॉ करेंगे तो भी आपको उस पर समझ में आएगा कि जब ये trendline ब्रेक होता है, यहाँ से मार्केट नीचे की तरफ फॉल हो रहा था एंड ये देखिए यहाँ पे जब इसने इसको ब्रेक किया, एक मिनट इसको छोटा करते हैं, ठीक है, मार्केट देखो पहले यहाँ से ऊपर गया, यहाँ से ये नीचे आया, ठीक है, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आ गया, अगेन ऊपर गया नीचे, अगेन ऊपर गया नीचे। यहाँ से क्लियरली हमें दिख रहा है trendline यहाँ तक बन चुका है, राइट। उसके बाद यहाँ से फिर ऊपर गया एंड नीचे आया, इस बार इसने इसको ब्रेक कर दिया। तो यहाँ से अपने को क्या पता लग रहा है कि अगर किसी trendline पे प्राइस मतलब ज़्यादा टाइम्स टच हो चुका है, यानी अगर तो ती, तीन चार बार टच हो चुका है, तो उस trendline के ब्रेक होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। ठीक है, अब देखो यहाँ पे एक बार टच हुआ, दो बार टच हुआ, यहाँ पे तीन बार टच हुआ, यहाँ पे चौथी बार भी टच हुआ एंड फिफ्थ टाइम इसने इसको ब्रेक कर दिया। trendline को ब्रेक करके प्राइस ऊपर की तरफ मूव कर चुका है। एंड जब ऊपर की तरफ ब्रेक किया तो ये डायरेक्टली ये नहीं है कि रॉकेट बन के ऊपर चला जाएगा, ठीक है, ऊपर गया थोड़ा सा फिर रिट्रेस हुआ और जो trendline अभी तक रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा था वहाँ पे इसने सपोर्ट लिया एंड फिर इसने अप मूव अपना शुरू कर दिया। ठीक है दोस्तों, तो ये एक काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपको ध्यान में रखना है कि अगर किसी trendline के पास प्राइस बार बार आके मुड़ रहा है और अगर तीन चार बार वहाँ से प्राइस टर्न हो चुका है तो उस trendline के ब्रेक होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। ओके, तो अगर आप trendline पर ट्रेड करो तो आपको कोशिश करना है कि अगर सेकंड टाइम या थर्ड टाइम मार्केट वहाँ पे आ रहा है तो आप वहाँ से बाइंग कर सकते हो। अगर फोर्थ या फिफ्थ टाइम आ रहा है तो आपको वहाँ पे वेट करना पड़ेगा, को थोड़ा मतलब कॉशियस हो जाना है बाइंग साइड में। ऐसा नहीं है कि वहाँ से बाइंग हमें मिल सकती है, लेकिन फिर भी हमें थोड़ा ध्यान से वहाँ पे काम करना पड़ता है क्योंकि वहाँ से ब्रेक होने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। ओके, तो ओके, ये तो हो गया निफ्टी में। चलो अब हम बैंक निफ्टी में देखते हैं। ये भी बैंक निफ्टी का डेली चार्ट है। यहाँ से अगर आपको एक trendline ड्रॉ करना हो, यहाँ से आप सिंपली ऐसे कर सकते हो, ऐसे दिख रहा है आपको, ठीक है। तो trendline ड्रॉ करने के लिए मतलब आपको ज़्यादा वो स्ट्रगल नहीं करना है कि आपको पॉइंट्स ढूँढने, जो आपको बिल्कुल आंखों के सामने क्लियरली दिख रहा है उस पॉइंट्स को आपने यहाँ से टच कर लेना है, ठीक है। तो ये आपको एक trendline मिल गया है। ऊपर की तरफ अगर हम देखें तो ऊपर की तरफ आप यहाँ से ऐसे ड्रॉ कर सकते हो, ठीक है, कुछ इस तरह से। तो अब यहाँ से आपको अगर ट्रेड करना है बैंक निफ्टी में तो आप कैसे करोगे, मार्केट अगर यहाँ पे आया एंड यहाँ से ऊपर की तरफ गया तो आपको यहाँ से बाइंग मिल जाएगी। अगर इस trendline को ब्रेक कर देता है तो ब्रेक करने पे डायरेक्टली आपको ट्रेड नहीं लेना है। ब्रेक करने पे आ, हो सकता है कि ये वापस रिवर्स मार जाए, ठीक है। अब तो ब्रेक करने, ब्रेक जब होगा तो वेट करना है। उसके बाद यहाँ पे जब इस वापस आके रिट्रेस होके यहाँ पे सब एक तरह से रेजिस्टेंस लेगा दोबारा से, एंड अगेन अगर ये नीचे आना शुरू कर देता है तब आपको कंफर्मेशन हो जाती है कि हाँ अभी अब ये ट्रेंड ब्रेक हो चुका है और अब यहाँ से आप सेल कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से ट्रेड करना है। और अभी अभी अगर आप नए हो तो ऐसा नहीं कि अब आप ट्रेड करने के लिए रेडी हो गए हो, पहले आप सारी चीज़ों को सीखो, अभी काफ़ी सारी चीज़ें आपको सिखानी बाकी हैं, ठीक है। उसके बाद आप जाके लाइव ट्रेड करना। अभी फ़िलहाल आप चीज़ों को ध्यान से समझें, ठीक है। तो ये हो गया बैंक निफ्टी का। उसके बाद हम कुछ और स्टॉक्स में देखते हैं, जैसे ये रिलायंस का डेली चार्ट है। यहाँ पे आपको अगर trendline लगाना है ऊपर की तरफ आप ऐसे लगा सकते हो, नीचे की तरफ, नीचे की तरफ हम यहाँ से ऐसे डाल सकते हैं, राइट। और trendline में आपको एक चीज़ का और ध्यान रखना है कि trendline मतलब बिल्कुल एंगल उसका मतलब ज़्यादा स्टीप नहीं होना चाहिए। जैसे अगर मैं यहाँ से ऐसे लगाता हूँ ऐसे, ठीक है, तो ये trendline ज़्यादा वर्क नहीं करेगा क्योंकि इसका एंगल जो है ना बहुत ज़्यादा स्टीप हो चुका है। एंगल आपका अगर 45 डिग्री पे हो तो बेस्ट माना जाता है, ठीक है। और trendline जितना बड़ा होगा उतना ज़्यादा वो वहाँ पे मोमेंटम उतनी ज़्यादा आएगी। फॉर एग्जांपल इसको एक मिनट में डिलीट कर लेता हूँ। जैसे कि अगर यहाँ से हम देखें, ये देखो ठीक है, अभी ये जो trendline ऊपर की तरफ है, यहाँ पे देखो एक बार, दो बार, तीन बार और ये फोर्थ टाइम ब्रेक हुआ है। और इसके बीच का टाइम फ्रेम अगर आप देखो तो ये देखो यहाँ पे क्या चल रहा था 2018, ओके, एंड यहाँ पे जब इसने इसको ब्रेक किया तो 2020, यानी दो साल का टाइम फ्रेम है या इसके बीच में और इसके बीच में। तो इतने दो साल तक मार्केट ने इस trendline को फॉलो किया एंड उसके बाद जब ये ब्रेक हुआ तो एक अच्छा खासा मोमेंटम यहाँ से ऊपर की तरफ देखने को मिला है। ठीक है, तो जो trendline अगर लंबे टाइम तक उस trendline को अगर कोई प्राइस फॉलो कर रहा है, उसके बाद जब वो उस trendline को ब्रेक करेगा तो मूवमेंट काफ़ी बड़ी होगी वहाँ से। ठीक है, ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। चलिए अब हम ये हो गया, उसके बाद हम चलते हैं। ये देखो यहाँ पे एक चीज़ और मैं आपको बता दूँ, ये जैसे हमने ये trendline trendline draw की, यहाँ पे एक सेकंड, अब यहाँ पे आपको यहाँ पे दिख रहा है कि ये पहले रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा था। ठीक है, ये trendline रेजिस्टेंस बना हुआ था और जब इसने इसको ब्रेक किया तो अब इसी trendline को समझ लो मैं एक्सटेंड कर देता हूँ, तो ये अब जो है सपोर्ट बन चुका है। नीचे आया, सपोर्ट लिया, यहाँ पे दोबारा सपोर्ट लिया, तीसरी बार सपोर्ट लिया, हो सकता है चौथी बार भी सपोर्ट ले या फिर उसको ब्रेक कर दे, वो आगे फ्यूचर है, डिपेंड करता है। ठीक है, तो ये यहाँ से आपको क्लियर हो रहा है कि जब कोई सपोर्ट, जब कोई रेजिस्टेंस ब्रेक हो जाता है तो वो सपोर्ट में कन्वर्ट हो जाता है, और जब कोई सपोर्ट ब्रेक हो जाता है तो वो रेजिस्टेंस में कन्वर्ट हो जाता है। तो trendline में भी वो रूल काम करता है। कोई अगर trendline क्रॉस हो चुका है तो वो अगर अगर रेजिस्टेंस था तो वो सपोर्ट बन जाएगा, अगर सपोर्ट था तो वो रेजिस्टेंस बन जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए अब हम किसी और स्टॉक में देखते हैं। H D F C, okay, H D F C में अगर trendline ड्रॉ करना हो ऐसे हम कर सकते हैं। और ये देखो, ये इसका प्राइस अभी जो है सपोर्ट के आसपास आ चुका है, ये trendline के आसपास प्राइस आ चुका है। एक सेकंड, इसको थोड़ा सा एडजस्ट कर लेते हैं इस तरह से। ओके, और यहाँ से हमें एक तरह से ब्रेक भी दिख रहा है कि ये प्राइस इस trendline के नीचे आ चुका है। लेकिन अभी क्या हम यहाँ पे सेल कर दें डायरेक्ट? नहीं कर सकते, क्योंकि अगर आप देखो तो प्राइस पहले यहाँ पे था, 1500 के ऊपर था, उसके बाद दो दिन में ये प्राइस 1500 से घट के 1450 के आसपास आ गया है और काफ़ी बड़ा यहाँ पे गैप डाउन देखने को मिल रहा है, यहाँ भी गैप डाउन देखने को मिल रहा है। तो मार्केट ऑलरेडी इतना ज़्यादा नीचे आ चुका है और इसको यहाँ पे हम अगर डायरेक्ट सेल करते हैं तो वो अपने लिए एक सही ट्रेड नहीं होगा। सही ट्रेड करने का तरीका क्या है, मार्केट इसके नीचे आया है, ठीक है, कल हम वेट करेंगे और नीचे जाता है या तो और नीचे जाएगा या तो थोड़ा बहुत ऊपर आएगा, ठीक है। ऊपर आएगा तो क्या होगा, इस trendline के आसपास हम देखेंगे कि इसको ये कैसे रिस्पेक्ट कर रहा है। और इस trendline के आसपास आने के बाद अगर ये वापस से नीचे की तरफ आना शुरू करता है तब हम यहाँ पे ट्रेड डाल सकते हैं सेल का, ठीक है, और यहाँ पे स्टॉप लॉस लगा देंगे इस trendline के ऊपर। तो इस तरह से आपको ट्रेड करना है, ठीक है। आपको डायरेक्टली जंप नहीं करना है, जब भी कोई trendline ब्रेक होता है तो डायरेक्टली ट्रेड नहीं लेना है, ठीक है। तो ये हो गया H D F C bank. And कुछ और देखते हैं, एक बार यहाँ पे इन्फोसिस ओपन कर लिया मैंने। इन्फोसिस में आपको एक साफ देखो एक अप ट्रेंड यहाँ पे देखने को मिल रहा है। trendline ड्रॉ करना हो आप यहाँ से ऐसे कर लो, ऐसे करके इसको अगर मैं थोड़ा सा और एडजस्ट कर दूँ तो इसको यहाँ से कर लो तो आपको यहाँ पे ज़्यादा टच मिल जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे ये देखो एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, चार बार ये मार्केट को ही trendline टच कर चुका, इस trendline को प्राइस टच कर चुका है, ठीक है। इसी तरह से अगर ऊपर की तरफ मैं ड्रॉ करना चाहूँ तो ऊपर भी मैं ड्रॉ कर सकता हूँ इस तरह से कुछ, सॉरी ऐसे, ठीक है। अभी यहाँ पे हमें एक चैनल की तरह देखने को मिल रहा है, मतलब ऊपर एक लाइन बन गई हमें, नीचे एक लाइन बन गई और प्राइस इसके बीच में घूम रहा है। जब भी इस चैनल को ब्रेक करेगा तो वहाँ पे हमें यहाँ पे मोमेंटम देखने को मिल सकती है, ठीक है। आईटीसी में चलते हैं। आईटीसी यहाँ पे अभी एक साइडवेज मार्केट की तरह मूव कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आप trendline कैसे ड्रॉ करोगे, यहाँ पे आपको trendline ऐसे आपको हॉरिजॉन्टल लाइन यहाँ पे एक तो सपोर्ट आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। और अगर trendline आपको देखना हो तो आप ऐसे ड्रॉ कर सकते हो इसको, इसको थोड़ा एडजस्ट कर लेंगे, एक सेकंड, कुछ इस तरह से, ठीक है। ये आपको एक trendline देखने को मिल रही है। अब साइड में अगर आप trendline लगाना चाहो तो यहाँ से लेके इस तरह से, ओके। अभी हमें यहाँ से क्लियरली एक चीज़ दिख रही है कि मार्केट ऊपर की तरफ भी इस trendline को रिस्पेक्ट कर रहा है, नीचे की तरफ इस बड़ी trendline को रिस्पेक्ट कर रहा है। तो अगर यहाँ से नीचे ब्रेक होता है और यहाँ पे हमें सपोर्ट भी देखने को मिल रहा है अच्छा अच्छा खासा, जो कि 200 के लेवल पे है। और आपको बताया था कि जो भी राउंड फिगर वाला प्राइस होता है वो सपोर्ट या रेजिस्टेंस की तरह भी काम करता है। और यहाँ पे ऑलरेडी हमें ये देखने को मिल रहा है कि यहाँ पे कई बार ये सपोर्ट ले चुका है।
तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि अगर ये प्राइस नीचे की तरफ ब्रेक होता है तो ये सपोर्ट भी ब्रेक हो रहा है, 200 का लेवल भी ब्रेक हो रहा है और ये trendline भी ब्रेक हो रहा है। तो यहाँ से हमें एक अच्छा ट्रेड देखने को मिल सकता है। अगर ऊपर की तरफ ब्रेक करता है तो ऊपर की तरफ ये trendline अच्छे अच्छे खासे टाइम फ्रेम के लिए यहाँ पे रुक, इसको रिस्पेक्ट करने के बाद ब्रेक होगा तो ऊपर की तरफ भी हमें मूवमेंट देखने को मिल सकती है। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से आई होप आपको trendline का सारा कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। और काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों ये, इसको अपने ध्यान से समझना है, इसको प्रैक्टिस करना है चार्ट पे जाके, और इसको काफ़ी ज़्यादा हमारे ट्रेडिंग में ये यूज होता है। Support, resistance and trend line ये बेसिक चीज़ें हैं और बहुत ज़्यादा आपके काम आने वाली हैं। तो इसको आप अलग-अलग चार्ट में, अलग-अलग टाइम फ्रेम में आप इसको प्रैक्टिस करें, ठीक है। और आपको वहाँ से प्राइस का मूवमेंट देखना है कि अगर trendline के पास जो आपने ड्रॉ की है वहाँ पे अगर प्राइस आता है तो प्राइस कैसे बिहेव करता है, ठीक है। और अगर आपको मान लो trendline आपने ड्रॉ की और उसके सपोर्ट या रेजिस्टेंस के आसपास आपको कैंडल स्टिक पैटर्न जो आपने अभी तक सीखा है उसको फाइंड करने की कोशिश करो, तो उससे आपको एक कंफर्मेशन और मिल जाता है कि अगर मान लो trendline के पास प्राइस आया और वहाँ से आपको रेजिस्टेंस दिख रहा है कि वहाँ से रेजिस्टेंस मिल सकता है, और उसी रेजिस्टेंस के पास अगर आपको कोई कैंडल स्टिक पैटर्न भी देखने को मिल जाता है तो आपको अभी तक डबल कंफर्मेशन वहाँ से हो जाएगा, ठीक है। तो आपके मतलब ट्रेड लेने की जो एग्जीक्यूशन पावर है उसमें एक और थोड़ा कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि यहाँ से आपको दो चीज़ें मैच हो चुकी हैं, ठीक है। इस तरह से और भी कई चीज़ें यूज होती हैं, इंडिकेटर्स भी यूज होते हैं, चार्ट पैटर्न भी यूज होते हैं, तो वो सारी चीज़ें भी हम अभी नेक्स्ट वीडियोज़ में पढ़ने वाले हैं। तो उससे आपको और अच्छे अच्छे से आप कंफर्म हो जाओगे आप अपने ट्रेड पे एक्ट करने के लिए। ओके दोस्तों, तो आई होप आपको अभी तक trendline का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम चार्ट पैटर्न्स के बारे में देखेंगे, head and shoulder pattern, double bottom pattern, cup and handle pattern, कभी कई तरह के पैटर्न होते हैं, उस पैटर्न के बारे में सीखेंगे, पैटर्न क्या होता है, कैसे काम होता है, कैसे उस पर ट्रेड किया जाता है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो, मेरा ये प्रयास आपको पसंद आ रहा हो दोस्तों, चैनल को लाइक ज़रूर कर दें। चैनल अभी हमारा छोटा है, आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। ओके, और अगर आपके कुछ भी डाउट्स हों, कुछ भी आपको अगर नहीं समझ में आ रहा है, आप नीचे कमेंट करें, मैं पूरी कोशिश करूँगा आपको आंसर करने की। ओके, तो मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपने लर्निंग पे फोकस करें।